तो आज मैं जिस मूवी की कहानी लेकर के आया हूँ, वो है एक मर्डर Mystery Movie. इस कहानी को सुनकर आपको ऐसा लगेगा कि सच में जो सामने होता है कभी कभार वो असली में वैसा नहीं होता जैसा हम उसे देख रहे हैं। असली सच कुछ और ही होता है। इस फिल्म का नाम है Silence two the Night Owl Bar Shootout और ये फिल्म हाल ही में जी फाइव पे रिलीज हुई थी। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक भी करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो कहानी की शुरुआत होती है और हम एक लड़की आजमा को देखते हैं जो होटल में एक आदमी के साथ एंजॉय कर रही थी। वो लड़की बहुत हंस रही थी, मतलब इसके साथ कुछ गलत होने वाला है। फिर वो वहां से जैसे ही जाने के लिए तैयार होती है, वो आदमी को देखती है जो बहुत टेंशन में था। जैसे ही वो लड़की वहां से जा रही थी, वो अपना फ़ोन लेती है, लेकिन उसका फ़ोन उस आदमी के लैपटॉप के ऊपर गिर जाता है और वो लैपटॉप ऑन हो गया था और उसे जो दिखता है उसे देखकर वो हैरान हो गई थी। वो तुरंत उस चीज़ का फोटो खींच लेती है, लेकिन पीछे से वो आदमी उसे एक पंच मारता है। अब यहाँ से सीन शिफ्ट होता है और हम स्पेशल क्राइम यूनिट के एसीपी अविनाश वर्मा को देखते हैं, जिसने के पार्ट वन में एक बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड केस को सॉल्व कर दिया। और वो आधी रात में एक लड़की को देखता है जो प्रोस्टिट्यूट होती है और उसके साथ एक लड़का जबरदस्ती अपने साथ उसे खींच कर ले जा रहा था, जबकि वो जाना नहीं चाहती थी। इसलिए अविनाश उस लड़के को बहुत पीटता है और उसे अरेस्ट कर लेता है। तभी पुलिस कमिश्नर का उसे कॉल आता है जो बताते हैं कि आधी रात में नाइट आउल बार में शूट आउट हुआ है, आठ से दस लोगों की मौत हुई है। अविनाश पूछता है क्या कोई इंपॉर्टेंट आदमी मारा गया है? अगर ऐसा नहीं है तो लोकल पुलिस इसे संभाल सकती है। कमिश्नर बताते हैं कि मिनिस्टर प्रदीप जोशी का पीए सरायू सेठ वो मारा गया है। वो अविनाश को कहते हैं कि आखिर सरायू क्या बात करने के लिए गया था, किससे मिलने गया था, ये सब पता करो। इसके बाद अविनाश तुरंत नाइट आउल बार पहुंचता है और वहां वो अपनी टीम से मिलता है, जिसमें है इंस्पेक्टर संजना, इंस्पेक्टर राज गुप्ता और इंस्पेक्टर अमित। वहां पर अविनाश क्राइम सीन को देखता है और वहां पर कई सारे डेड बॉडीज होती हैं। वहां पर सेक्रेटरी सरायू भी था जिसे गोली लगी हुई थी। वहां का मालिक पहुंच जाता है आनंद पाटिल, वो भी बहुत रो रहा था कि उसके बार का हालत क्या हो गया। अविनाश उसे पूछता है कि क्या यहाँ वो ड्रग्स बेचता है? मालिक कहता है वो ऐसा इलीगल काम नहीं करता। उन्हें सरायू के पॉकेट से एक अग्रीमेंट मिलता है और सामने एक और आदमी था के विष्णु, जो एक news reporter है। वो लोग सीसीटीवी फुटेज को देखते हैं, लेकिन वो बिल्कुल देखने लायक ही नहीं था, उसे साफ करवाना होगा। वहाँ एक और आदमी था गोविंद, जो जिंदा था लेकिन उसकी हालत बहुत खराब है। स्पेशल क्राइम यूनिट अपने ऑफिस आकर क्राइम सीन को एनालिसिस कर रहे थे और अविनाश सोच रहा होता है कि जब शूटर सभी लोगों को मार रहा था तो ये लड़की यहाँ बैठी हुई क्यों थी, ये भागने की कोशिश क्यों नहीं की। उस लड़की के खून के स्प्लटर को देखकर ऐसा लगता है जैसे उसे सामने से मारा गया हो जब वो अपने चेयर पर बैठी हुई थी, और उन्हें लगने लगता है हो सकता है यहाँ कोई दूसरा शूटर होगा। तभी उन्हें पता चलता है कि गोविंद को होश आ गया है। वो लोग तुरंत हॉस्पिटल पहुंचते हैं और उसे पूछते हैं कि कल रात नाइट आउल बार में क्या हुआ। गोविंद कहने लगता है कि उसे गोली लग गई थी और गोली चलाने वाला ब्लैक कलर का हुडी पहना हुआ था। वो बताता है कि उसे ताली सुनाई दी थी, इसलिए उसने ऊपर देखा और वो शूटर वहां खड़ा था। उसके मामा भी वहीं पर थे जिसे गोली लगी थी। फिर गोविंद पर भी गोली चला दी गई। वो कहता है जब वो गोली मेरे ऊपर चलाने वाला था तब उसने कहा पक पक। संजना उसे एक डेड लड़की की फोटो दिखाती और पूछती है क्या तुम इसे पहचानते हो?
वो कहता है, इससे पहले मैंने कभी नहीं देखा। ऑफ़िस में जाकर वो लोग फुटेज को देखते हैं जो थोड़ा बहुत क्लियर हो गया था और उसमें उन्हें ग्रे कलर का हुडी पहना हुआ एक आदमी नज़र आता है। फिर वही लड़की नज़र आती है जो मर गई थी। वहाँ पर इरफान नाम के लड़के के साथ वो आई थी, जो भी मरा हुआ मिला। फिर वहाँ पर किलर की एंट्री होती है और वो लोग सोचने लगते हैं कि जो ग्रे हुडी पहना हुआ था, उसे हमने बाहर निकलते हुए नहीं देखा। हो सकता है वो शूटर का साथी हो और वो पीछे के रास्ते से भाग गया होगा। जब वो फिर से क्राइम सीन को देखते हैं, तब अविनाश कहने लगता है कि इस खूनी का उस लड़की के साथ कुछ तो पर्सनल मोटिव था, तभी उसने उस लड़की को मारा, वो भी सामने से। लेकिन अभी तक उस लड़की का कोई आइडेंटिफिकेशन नहीं मिला। उन्हें उस लड़की का एक बैग मिला है जिसमें तीन सौ रुपये थे और उस रुपए के मदद से उन्हें पता चल सकता है कि लड़की आखिर थी कौन। उन्हें यह भी समझ नहीं आ रहा था कि आखिर ये लड़की नीचे क्यों गिरी हुई थी। जैसे कि इसे धक्का दिया गया है। ऐसा लग रहा था जैसे खूनी उसके पॉकेट से कुछ ढूँढने की कोशिश कर रहा था। उन्हें लग रहा था कि ज़रूर खूनी उस लड़की का फ़ोन ढूंढ रहा था। मगर सवाल ये है कि आखिर क्यों? सभी का फ़ोन और आईडी सुरक्षित था, यहाँ तक कि सरायू का भी। लेकिन आखिर इस लड़की का ही फ़ोन उस खूनी ने क्यों लिया? तभी उन सबको समझ आ जाता है कि खूनी का टारगेट असली में सेक्रेटरी सरायू नहीं था, बल्कि ये लड़की थी। इसीलिए एक किलिंग को छुपाने के लिए उस किलर ने सबको मार डाला। आधी रात में हम एक लड़की को देखते हैं जो एक घर में बंद थी। अब ये लड़की कौन है, इसके साथ क्या हो रहा है, ये सब आगे की कहानी में पता चल जाएगा। अगली सुबह हम अविनाश को देखते हैं जो अपने नए घर में शिफ्ट हुआ था। तभी उसे जयपुर से इंस्पेक्टर जया का कॉल आता है जो बताती है कि वो पहले भी अविनाश के साथ एक नारकोटिक्स केस में काम कर चुकी है। अविनाश उसे पहचान लेता है और दोनों एक दूसरे का हालचाल पूछते हैं। उसके बाद जया अविनाश को बताती है कि उसके पास एक केस आया है। एक लड़की की डेड बॉडी मिली है और उसे देखकर ऐसा लगता है जैसे उसके मरे हुए बहत्तर घंटे हो चुके हैं। उसके गले में गोली लगी है और वो कहने लगती है कि पहले भी वो लोग ऐसे केस पर काम कर चुके हैं जिसमें खूनी था, जो पहले लोगों का गला घोटता था और उसके बाद उन्हें गोली मार देता था। अविनाश समझ जाता है ये तो बाबा गोम्स वाला केस है, लेकिन बात यह है कि गोम्स तो जेल में है और उसे उम्र कैद की सजा हुई है। जया उसे केस से रिलेटेड कुछ तस्वीरें व्हाट्सएप कर देती है। फिर जब वो अपने ऑफ़िस जाता है तो वहाँ वो अपने केस का एनालिस्ट विंस्टन से मिलता है, जो कहने लगता है कि वो अविनाश का बहुत बड़ा फ़ैन है। इसके बाद वो रिपोर्ट दिखाता है और बताता है कि बार में दस गोलियाँ चली थी, लेकिन वो कंफर्म है कि ये एक ही बंदूक से दस गोलियाँ चली हैं। अविनाश उसके एनालिसिस से काफ़ी इंप्रेस होता है और कहने लगता है कि तुम काफ़ी इंटेलिजेंट हो, क्योंकि तुम्हारे उम्र में मेरे पापा मुझे निकम्मा समझते थे। अब वो अपनी टीम से मिलता है तो राज गुप्ता बताता है कि उस लड़की का नाम आजमा खान है, जिसे हमने शुरुआत में देखा था, और आधार कार्ड से पता चला वो भोपाल से है। अमित ट्रेजेक्टरी रिपोर्ट के बारे में बताता है और कहता है कि अविनाश बिल्कुल सही था, आजमा को सामने से ही गोली मारा गया है, मतलब कि उस खूनी के लिए वो लड़की इंपॉर्टेंट थी। हो सकता है कि वो पीछे के रास्ते से भाग गया होगा, क्योंकि वहाँ कैमरा तो था नहीं, इसलिए उन्हें अब मेन रोड के कैमराज चेक करने पड़ेंगे।
उन्हें यह भी पता चल चुका है कि आजम और इरफान बहुत अच्छे दोस्त हैं, लेकिन इनके प्रोफाइल में एक और लड़का हमेशा नजर आता है, इसके बारे में पता करना ज़रूरी है। सिर्फ इतना ही नहीं, यह भी पता करना ज़रूरी है कि सरायू और के विष्णु का बाकी लोगों के साथ क्या कोई कनेक्शन था या नहीं। अब कमिश्नर अविनाश को बहुत डांट रहे होते हैं कि अगर सरायू का इस शूट आउट से कोई डायरेक्ट कनेक्शन नहीं है तो आखिर स्पेशल क्राइम यूनिट इस केस में इतनी दिलचस्पी क्यों ले रही है। अविनाश कहता है क्योंकि यह शूट आउट कोई आम शूट आउट नहीं था, क्योंकि यहाँ जो गन यूज हुआ है वो कोई आम बंदूक नहीं था, उसमें सप्रेसर लगा हुआ था। इस केस में कुछ तो गड़बड़ है। सरायू और के विष्णु के अलावा वहाँ सभी लोग आम लोग थे, किसी का कोई हिस्ट्री नहीं था। कमिश्नर कहते हैं कि मैं मिनिस्टर जोशी को ज्यादा समय के लिए नहीं रोक सकता, तुम्हारे पास दो दिन का वक्त है। संजना को पता चला है कि इरफान एक डेकोरेटर के यहाँ काम करता है और वहीं रहता है अपने दोस्तों के साथ। उन्हें इरफान के दोस्त रिजवान के बारे में भी पता चला है, इसलिए रिजवान काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि वो इरफान और आजमा का दोस्त है, तो सबसे ज्यादा इन्फॉर्मेशन उसी के पास होगा। अब रात में अपने घर पर अकेले बैठकर अविनाश केस फाइल पढ़ रहा था, तभी उसे डब्बे वाले का कॉल आता है जो कहता है मेरा डब्बा वापस कर दीजिए, मगर अविनाश फोन काट देता है। फिर उसकी बेटी निक्की कॉल करती है और उसे समझ आ गया था कि उसके पापा काफी अकेले हो गए हैं, लेकिन अविनाश कहता है मैं मूव ऑन करने की कोशिश कर रहा हूँ, इसीलिए मैंने पुराने घर को छोड़ दिया। निक्की बताने लगती है कि उसका एक प्रोजेक्ट अप्रूव हो गया है, इसीलिए वो स्पेन जा रही है। अविनाश बहुत खुश होता है और वो अपनी बेटी से प्रॉमिस करता है कि वो उसे मिलने जरूर आएगा। ऑफिस जाकर वो ऑटोप्सी वाले डॉक्टर से बात करता है और उस लड़की के बुलेट वुंड के बारे में डिस्कस कर रहा था। डॉक्टर ये कहते हैं कि उसके चेहरे पर रिंग का निशान था, जैसे कि उसे पंच मारा गया हो, लेकिन वो निशान दो दिन पहले का है। उसके बाद किसी ने इस लड़की को गोली मार दी, मतलब कोई तो है जो आजमा को पहले से ही मारना चाहता था, कोई पुराना आशिक हो सकता है। फिर हम एक आदमी को देखते हैं जो आंख में काजल लगाकर काले कपड़े पहनकर अजीब तरीके से डांस कर रहा था। इस लड़के का नाम है अर्जुन और वो इस केस से कैसे रिलेटेड है ये भी आगे पता चल जाएगा। फिर हम उसी लड़की को देखते हैं जो घर में बंद थी और वहाँ एक और औरत आती है जिसे सब कोई दीदी कहकर बुलाते हैं और वो उस लड़की से कहती है कि तुझे ये सब करना पड़ेगा अगर तुझे हीरोइन बनना है। लेकिन वो छोटी लड़की आशा, उसे तो अपने मम्मी पापा से मिलने जाना था, उसे यहाँ से बाहर निकलना था। उसके बाद जयपुर में हम गौरव नाम के लड़के को देखते हैं जिसे अर्जुन का कॉल आता है और गौरव उसे कह रहा होता है कि मैं सब कुछ संभाल लूंगा, हमें कुछ भी नहीं होगा, उस लड़की को कोई नहीं पहचान पाएगा। गौरव की बातों से पता चल गया था कि गौरव और अर्जुन कोई इलीगल बिजनेस करते हैं। अर्जुन के लिए एक पार्सल आता है, लेकिन वो अपनी सेक्रेटरी से कहता है कि इस पर मेरा नाम नहीं लिखा, तो यहाँ से निकल जाओ और मुझे डिस्टर्ब मत करना। फिर वो पक पक कहता है, मतलब ये मर्डर से लिंक्ड है। राज और संजना डेकोरेटर के दुकान पे जाते हैं और उनसे इरफान और रिजवान के बारे में पूछते हैं और वो आजमा को भी पहचानते हैं और सामने ही रिजवान का घर था, लेकिन घर पर ताला लगा था। पड़ोस वाली औरत कहती है वो गांव गया है। क्राइम यूनिट को आजमा के घर का एड्रेस मिल जाता है और घर का दरवाजा खुला हुआ था, अंदर कोई नहीं था।
उन्हें अंदर में महँगे महँगे कपड़े और बैग देखने को मिलते हैं और एक डॉक्टर सैफुद्दीन का प्रिस्क्रिप्शन भी मिलता है। एक कुरियर रिसीट था जिसमें से उन्हें आजमा के भोपाल के घर का उन्हें एड्रेस मिल जाता है। प्रिस्क्रिप्शन के मदद से वो डॉक्टर सैफुद्दीन से मिलने जाते हैं और सैफुद्दीन आजमा और इरफान को पहचानते हैं और उन्हें भी झटका लगता है ये जानकर कि दोनों की मौत हो चुकी है और कहते हैं वो रिजवान को भी पहचानते हैं जो अभी गाँव गया हुआ है। वो ये भी कहता है कि आजमा की माँ मुनीरा उसे बिल्कुल नहीं पसंद था, उसकी बेटी जो काम करती थी, हमेशा उसकी बेटी के साथ झगड़ा होते रहता था। अविनाश और संजना तुरंत पहुँचते हैं भोपाल और आजमा की माँ मुनीरा से मिलते हैं और उन्हें बता देते हैं कि उनकी बेटी की मौत हो चुकी है। वो रोने लगती है। उसे जो कुरियर आया था उसमें उन्हें एक पेन ड्राइव मिलता है जिसमें एक फ़ोटो था, उसमें एक डेड लड़की की फ़ोटो थी। अविनाश समझ जाता है कि ये फ़ोटो किसी के लैपटॉप से खींचा हुआ है। अविनाश उस लड़की की आँखों में जूम करके देखता है और व्हाट्सएप में जो जया ने फ़ोटो भेजा था, वो लड़की और ये लैपटॉप वाली लड़की एक ही है। आशा के साथ और भी दो लड़कियों को बंद कर दिया गया था। फिर हम अर्जुन को देखते हैं, जो अपने थेरेपिस्ट के पास डेढ़ साल के बाद आता है और वो बता रहा होता है कि उसके पापा इस दुनिया को छोड़कर चले गए। यहाँ तक कि उसका डांस देखने के लिए भी कोई नहीं आता। अविनाश और संजना रिजवान से मिलते हैं और वो भी काफ़ी रो रहा था कि उसके दोनों दोस्त मारे गए। अविनाश उसे पूछता है कि आजमा के चेहरे पर किसी के मारने का निशान था तो वो कहता है उसे कुछ नहीं पता, उसने आजमा को नहीं मारा। वो बताता है कि आजमा प्रोस्टिट्यूशन का काम करती थी और वो हाई क्लास लोगों के साथ होटल में जाया करती थी और वो उस रात के बारे में बताता है जब आजमा का उसे कॉल आया था और रिजवान उसे हॉस्पिटल में ले जाने वाला था, लेकिन पुलिस केस हो जाने के डर से वो आजमा को यहीं सैफुद्दीन के पास ले आया। अविनाश उसे पूछता है कि तेरा गाँव किधर है? रिजवान कहता है अचलगढ़। ऑफ़िस में आकर स्पेशल क्राइम यूनिट और जया उसी लड़की के फ़ोटो के बारे में डिस्कस कर रहे होते हैं। तो अविनाश बताता है कि लड़की के गले में स्ट्रगलिंग के निशान हैं और उसके ऊपर से गोली मार दी गई है ताकि लोगों को ये लगे कि ये कोई रैंडम किलिंग है। इस विक्टिम का नाम है तारा सचदेव और वो दस दिनों के लिए जयपुर आई थी और उसने होटल में कमरा भी बुक किया था और दूसरे दिन तारा का मर्डर हो गया। मरने से पहले सेक्सुअल एक्टिविटी का भी अंदाज़ा लगाया जा रहा है। अविनाश कहता है कि आजमा किसी के लैपटॉप से तारा की तस्वीर ली थी और उसी ने शायद आजमा को भी मारा होगा। फिर हम गौरव को देखते हैं, जिसे अर्जुन का कॉल आता है और वो दोनों ही किसी बड़े क्लाइंट को लड़की देने के बारे में बात कर रहे थे मतलब लड़की सप्लाई करने के बारे में, जिससे उन्हें बहुत पैसे भी मिलेंगे। स्पेशल क्राइम यूनिट और जया को ये पता चलता है कि तारा के घर में उसके अलमारी में महँगे कपड़े मिले हैं, महँगा बैग भी था, बिल्कुल आजमा की तरह, लाल रंग का। हो सकता है दोनों एक ही ऑर्गेनाइजेशन के लिए काम करते हैं। आजमा के साथ और भी दो लोगों को देखा गया है, एक है अमीषा जो उसकी दोस्त है और एक है राजीव। ऐसा लगता है वो कोई क्लाइंट हो। दोनों में होटल में मिलने की बात हो रही थी। वो लोग मैसेज को देखते हैं जो आजमा को आया करता था, जो एक पैटर्न फॉलो करता है। और वो लोग जब ये देखते हैं कि आजमा उस दिन कहाँ गई हुई थी, उसका जीपीएस लोकेशन ट्रैक करते हैं तो आसपास जो बिल्डिंग्स थे उसमें से एक बिल्डिंग का नाम समृद्धि था, मतलब सैम। और वहीं आजमा अपने क्लाइंट से मिलने के लिए गई थी। उसी ने आजमा के चेहरे पर पंच मारा और वही खूनी भी हो सकता है। जब वो मैसेज से आने वाले नंबर पर फ़ोन करते हैं तो फ़ोन नहीं लगता। अगले दिन अविनाश और राज गुप्ता राजीव से मिलने के लिए चले जाते हैं और उस ऑफ़िस में आजमा के बारे में उसे पूछते हैं। लेकिन वो कहता है कि मैं किसी आजमा को नहीं जानता। जब वो उसे अरेस्ट करने वाले थे तब राजीव अपना मुँह खोलता है और बताने लगता है कि दो महीने पहले मैं आजमा को एक पार्टी में मिला था। आजमा की हालत खराब थी और एक औरत आजमा को लेकर बाथरूम में चली जाती है। आजमा का बैग राजीव के पास रह गया था और थोड़ी देर के बाद जब आजमा बाहर आती है तो राजीव उसे उसका पर्स लौटा देता है और राजीव का ये जेस्चर आजमा को काफ़ी पसंद आता है और कहती है कि इस धंधे में पहली बार तुम्हारे जैसा कोई स्वीट आदमी देखा है। वो उसे उसका नंबर देती है और कहती है कभी कॉल करना। पर दो दिन के बाद आजमा का ही कॉल आता है, लेकिन राजीव नहीं चाहता था कि उसकी पत्नी को इस बारे में पता चले, इसलिए वो आजमा पर चिल्लाकर फ़ोन काट देता है। संजना पूनम शर्मा के बारे में बताती है, जिसने बारह सिम खरीदे थे और उसी ने अलग अलग नंबर से आजमा को कॉल भी किया। वो लोग अमीशा से मिलते हैं और वो भी इस बात से डिस्टर्ब हो जाती है कि आजमा मर चुकी है। संजना उसे पूछती है कि तुम लोग किस कंपनी के लिए काम करती हो? आजमा कहती है, नहीं पता। बस व्हाट्सएप आ जाता है और वो मैसेज के बारे में भी बताती है कि मैसेज के पैटर्न का मतलब आखिर होता क्या है। फिर वो बताने लगती है कि वो कैसे कैसे इस बिज़नेस में आई और अविनाश उसे पूछता है कि आजमा एक क्लाइंट के लैपटॉप में एक लड़की के डेड बॉडी की तस्वीर देख लेती है और अगले ही दिन वो तुमसे बात करना चाहती थी, उसने तुमसे कुछ बोला। अमीशा घबराने लगती है और कागज़ में कुछ लिखकर वहाँ से भाग जाती है। कागज़ में लिखा हुआ था कि कुछ दिनों के लिए मैं बाहर जा रही हूँ, जब सेफ़ हो जाऊँगी तब मैं आप लोगों से बात करूँगी। राज और अमित पूनम के घर पहुँचते हैं और वहाँ उन्हें पूनम मिलती है व्हील चेयर पर बैठी हुई। फिर वो लोग अविनाश से जाकर बताते हैं कि पूनम का हाल ही में हिप सर्जरी हुआ है और एक दिन उसे एक औरत मिली थी जो उसे दो दुकान में लेकर जाती है और टोटल बारह सिम खरीदती है पूनम का आधार कार्ड यूज़ करके। और उस सिम के बारे में पूनम को कुछ नहीं पता, उसे तो उस औरत का चेहरा भी याद नहीं है। शाम के समय अविनाश अमीशा के घर जाता है क्योंकि अमीशा का फ़ोन बंद आ रहा था। जब वो उसके घर पहुँचते हैं तो अमीशा खुद को ख़त्म कर चुकी थी। एक लेटर था जिसमें लिखा हुआ था वो अपनी ज़िंदगी से तंग आ चुकी थी। डॉक्टर वहाँ आकर हाथ पर एक कट का मार्क देखते हैं जिसे देखकर वो समझ जाते हैं कि ये आत्महत्या नहीं था, किसी और ने अमीशा को मारा है। अविनाश वहाँ पर अमीशा की पड़ोसी रसिका से बात करता है और पता चलता है कि अमीशा कल फ्लाइट से कहीं जाने वाली थी। अमीशा की एक दादी और माँ भी है जो यहाँ नहीं रहती है। उन दोनों को भी किसी तरह ढूंढ के निकालना होगा। अमीशा के मरने से अविनाश खुद को दोषी मान रहा था कि कहीं ना कहीं अमीशा के मरने की वजह वही लोग हैं। अगर वो लोग उसे पूछताछ करने के लिए नहीं गए होते तो शायद वो जिंदा होती। बाद में उन्हें पता चलता है कि अमीशा पाँच दिनों के लिए जयपुर जाने वाली थी। मतलब सभी लड़कियों का जयपुर से कुछ ना कुछ कनेक्शन है। अर्जुन का भी नाम सामने आ जाता है और अमीशा की दादी वहां पहुंच जाती है अमीशा की डेड बॉडी को देखने के लिए। लेकिन संजना समझाती है कि आप अभी डेड बॉडी नहीं देख सकते हैं। अविनाश उस बूढ़ी औरत को बहुत सुनाता है कि जब बच्ची जिंदा थी तब तो मिलने के लिए समय नहीं था, भेज दिया धंधा करने के लिए। तब आप लोगों को अमीषा की फ़िक्र नहीं थी। वो बूढ़ी औरत बताने लगती है कि कुछ लोग अमीषा को लेने के लिए आए थे। एक आदमी और एक औरत थी। हीरोइन बहाने के बहाने वो लोग अमीषा को ले जाते हैं। उन्हें कई सारी लड़कियों की लिस्ट मिलती है जिन्हें फ़्लाइट के ज़रिए मुंबई से जयपुर ले जाया जा रहा था। बिल्कुल जैसे अमीषा जाने वाली थी। जयपुर में एक होटल में हम कुछ दोस्तों के ग्रुप को देखते हैं जो आए होते हैं। दूसरी तरफ़ जयपुर के एयरपोर्ट पर जया लड़कियों को ढूंढ रही होती है जिन्हें बड़े क्लाइंट्स को बेचने के लिए लाया गया है। वहाँ हम एक गाड़ी को देखते हैं जिसमें कम उम्र की लड़कियाँ भी थी। कमिश्नर अपडेट मांगते हैं तो अविनाश बता देता है कि आजमा जिस क्लाइंट के पास गई थी, उसने उसके लैपटॉप में एक लड़की के डेड बॉडी को देखा, जिसके बाद नाइट आउल बार में उसे मार दिया गया। उसने ये बात अमीषा को भी बताया तो अमीषा भी मारे गई। और तारा, आजमा, अमीषा तीनों एक ही कंपनी के लिए एस्कॉर्ट का काम करती थी और यही कंपनी कुछ 15-16 साल की लड़कियों को लेकर जयपुर गया हुआ है, जिस एयरपोर्ट पर जया उन्हें ढूंढ रही थी। अविनाश कहता है, हमारी पूरी यूनिट को जयपुर जाना होगा, ये मौका हम नहीं गवा सकते, वरना उन बच्चियों का रेप हो जाएगा। कमिश्नर मान जाते हैं और कहते हैं कि अगर तुम्हारा ये मिशन फेल हुआ तो मुझे मजबूरन तुम्हारे यूनिट को बंद करना पड़ेगा, क्योंकि कुछ लोग हैं जो तुम्हारे यूनिट को पसंद नहीं करते और वैसे भी तुम्हारे यूनिट के लिए फंड नहीं मिलता। फिर हम गौरव को देखते हैं और यहाँ सब कुछ क्लियर हो जाता है कि गौरव ह्यूमन ट्रैफिकिंग में शामिल है और वो छोटी बच्चियों को बड़े क्लाइंट्स को बेचता है। फिर हम छोटी लड़कियों को देखते हैं जिन्हें जयपुर लाया गया था हीरोइन बनाने का सपना दिखाकर। एक लड़की रिमझिम बाथरूम चली जाती है और अपने पेरेंट्स को कॉल करती है, लेकिन कॉल नहीं लग रहा था। क्राइम यूनिट को पता चल जाता है कि एक लड़की का फ़ोन ऑन हुआ है। वो लोग कॉल करते हैं और पता चलता है कि उस लड़की का नाम रिमझिम है जो बता देती है कि वो एक दीदी के साथ यहाँ पर आई है। तभी वो औरत बाथरूम में आ जाती है और रिमझिम का फ़ोन उससे ले लेती है। जयपुर पहुंचकर अविनाश और उसकी टीम जया से मिलती हैं। फिर उन्हें अमित का कॉल आता है जो बता देता है कि उसकी एक लड़की से बात हुई जिसका नाम रिमझिम है। उस लड़की ने बताया कि और भी छह लड़कियाँ हैं उसके साथ और कोई दीदी भी है। फिर हम उन लड़कों के ग्रुप को देखते हैं जो सभी लोग मस्ती कर रहे थे, लेकिन एक लड़का बंटी काफ़ी अपसेट बैठा हुआ था क्योंकि उसे ड्रग्स करना पसंद नहीं। उसका एक दोस्त जाकर उसे बताने लगता है सभी के लिए अंदर एक गिफ्ट रखा गया है जो कुछ और नहीं बल्कि पंद्रह सोलह साल की लड़कियाँ होंगी। बंटी काफ़ी गुस्सा हो जाता है और कहता है ये गलत है, इसे रेप कहते हैं, अगर पकड़े गए तो जेल हो जाएगी। फिर हम उस दीदी को देखते हैं जो छह लड़कियों को लेकर होटल में आती है और सभी लड़कियों से कहती है अलग अलग कमरे में चले जाओ क्योंकि यहाँ तुम्हारा ऑडिशन होगा। स्पेशल क्राइम यूनिट को जहाँ से रिमझिम का कॉल आया था उसी टावर के आसपास उन्हें कोठी का पता चलता है और वहाँ उन्हें शक होता है कि वो छह लड़कियाँ वहीं होंगी। अब वो लोग तुरंत निकलते हैं तो वहीं उन लड़कियों को तैयार किया जा रहा था। फिर वही लड़कों को देखते हैं जो उन लड़कियों के कमरों में जाकर उनके साथ ज़बरदस्ती करने लगते हैं, मगर बंटी लड़की के साथ कुछ भी नहीं करता और कहता है मेरे पास मत आना, दूर जाकर बैठी रहो।
जबकि उसके बाकी के दोस्त हैवानियत की सारे हदें पार कर रहे थे। तुरंत वहाँ पर अविनाश और उसकी पूरी टीम पहुँच जाती है और सारे लड़कों को अरेस्ट कर लेती हैं और लड़कियों को वो लोग बचा लेते हैं। अर्जुन को पता चल जाता है कि पुलिस की रेड पड़ गई थी और वो फंसने वाला है। ब्लैक हुडी में हम अर्जुन को देखते हैं जो लंगड़ाते हुए भाग रहा था। ऐसा लग रहा था जैसे उसी का शूट आउट से कुछ ना कुछ कनेक्शन था। जया गौरव से पूछताछ करती है और वो साफ साफ मना कर देता है कि उसका ये सबसे कोई लेना देना नहीं है और खुद को बचाने के लिए वो अर्जुन को फंसा देता है। जिसके बाद क्राइम यूनिट अर्जुन को ढूंढना शुरू करती है। जयपुर के एयरपोर्ट, राजस्थान और भी कई एयरपोर्ट्स के जगह चेकिंग शुरू हो जाती है। जया बताती है कि गौरव एक डिज़ाइन शॉप चलाता है और उसी के आड़ में वो ये सब इलीगल बिजनेस करता है, मगर उसका असली बिजनेस है अडल्ट वीडियोस बनाना। वो एक प्राइवेट क्लब चलाता है, रिच बॉयज़ क्लब, और उन्हीं को वो वर्जिन लड़कियाँ सप्लाई करता है। गौरव उन लोगों को तारा के बारे में बताता है और कहता है कि जेरेमी नाम का एक क्लाइंट था जो तारा को पसंद करने लगा था, इसलिए अर्जुन ने तारा को भेज दिया उसके पास और जेरेमी को वायलेंस के बगैर जोश चढ़ता नहीं था, इसलिए उसने तारा का गला दबाना शुरू किया, लेकिन आउट ऑफ कंट्रोल हो गया और तारा मर गई। अब उन लोगों का मेन मकसद है अर्जुन चौहान को पकड़ना, जो इस सब के पीछे का मास्टरमाइंड है। अविनाश और उसकी टीम दीदी को लेकर, मतलब अनिका को लेकर और बाकी लड़कियों को लेकर मुंबई चले जाते हैं। कमिश्नर अविनाश को अब बस छत्तीस घंटे का समय देते हैं और कहते हैं कि जल्दी से केस को सॉल्व करो, वरना ये केस सीबीआई को सौंप दिया जाएगा। ऑफिस आने पर अमित अविनाश को बताता है कि समृद्धि वाले बिल्डिंग से पिया नाम की लड़की अरेस्ट हुई है, जो उस बिल्डिंग में लड़कियों को बंद करके रखती थी। छोटी बच्चियां कंफर्म करती है यही लड़की है पिया, और ट्रेन के टाइम टेबल के हिसाब से वो सभी ये भी पता कर लेते हैं कि रिजवान ने अपने इंट्रोगेशन के समय झूठ बोला था कि वो अपने गांव जाने वाला था, और रिजवान के ऊपर भी उनका शक बढ़ते जा रहा था। वो लोग रिजवान को पकड़ के पुलिस स्टेशन लाते हैं और उसे बहुत मारते हैं और पूछते हैं कि उसका अर्जुन के साथ क्या कनेक्शन है। रिजवान रोते हुए गिड़गिड़ाते हुए कह रहा होता है कि उसने किसी को नहीं मारा, उसे पता भी नहीं था कि शूट आउट के समय वहां पर इरफान और आजमा होने वाले थे। उसके बाद वो बताने लगता है कि आजमा उसके पास आई थी और उसके चेहरे पर पंच का निशान था। आजमा बताने लगती है कि वो अपने क्लाइंट के लैपटॉप में कुछ तो देखी थी और मुंह बंद करने के लिए उस क्लाइंट ने उसे दस हजार रुपए भी दिए। अगले दिन जब वो गांव जाने वाला था तो उसे अर्जुन का कॉल आता है जो रिजवान को कहता है कि आज रात नाइट आउल बार में एक लड़की आने वाली है जो उन लोगों के नाक में दम करके रखी है, बस रिजवान को जाकर उस लड़की को धमकाना है। इसलिए रिजवान रात के समय बार में जाता है, इस बात से अनजान कि वो लड़की आजमा ही है। वो हैरान हो जाता है वहाँ अपने दोस्त इरफान और आजमा को देखकर। फिर वहाँ पर ब्लैक हुडी पहनकर एक आदमी आता है जो वहाँ सभी को मार डालता है, बस रिजवान को छोड़ देता है। फिर वो आजमा के पॉकेट से कुछ ढूंढने लगता है जिस वजह से वो नीचे गिर जाती है और ये सब देखने के बाद डर के मारे रिजवान अगले दिन अपने गांव के लिए निकल पड़ता है। अविनाश के कहने पर रिजवान अर्जुन को कॉल लगाता है, लेकिन कॉल अनरीचेबल आता है। अब अविनाश और राज सोच रहे होते हैं कि आजमा अर्जुन के लैपटॉप में लड़की के डेड बॉडी को देख ली थी तो उसे आजमा को तभी मार देना चाहिए था, ऐसे पंच मारकर भेजने की क्या जरूरत थी। उन्हें यह भी बहुत अजीब लगता है कि अर्जुन को किसी ने देखा तक नहीं, उसे कोई पहचानता भी नहीं, पिया भी नहीं जानती जो उसके साथ दो साल से काम कर रही है। संजना बताने लगती है कि किस तरह से अर्जुन यह बिज़नेस चलाता है और वो पैसे पिया को भेजता है जिससे यह पूरा बिज़नेस वही संभालती है, जैसे कि लड़कियों को तैयार करना, कपड़े लत्ते खरीदना, मेकअप वगैरह और रेंट का पैसा देना, फिर लड़कियों को सैलरी देना, ये सब कुछ पिया करती थी और लड़कियों के कमाए हुए पैसों से ही अर्जुन का बिज़नेस चलता है और हर लड़की को अर्जुन को करीब एक लाख पच्चीस हज़ार देना देना ही पड़ता है, लेकिन फिर भी किसी ने अर्जुन को नहीं देखा, ऐसा कैसे हो सकता है? यहाँ संजना बताती है कि लड़कियों से सीधा पैसा अर्जुन को नहीं जाता था, बल्कि रिजवान को जाता था। अविनाश समझ जाता है तो इसीलिए अर्जुन ने रिजवान को बार में नहीं मारा। वो सोचने लगता है कि अर्जुन पिया को पैसे देने के बाद बाकी के पैसे देता किसको था। वो रिजवान को मारता है तो वो एसी आर्टिफैक्ट कंपनी का नाम लेता है। वो लोग उस कंपनी के ऑफ़िस पहुँचते हैं और अर्जुन को पकड़ लेते हैं, लेकिन उसके चाल ढाल से लगता था कि उसने शायद ये सब कुछ नहीं किया और उन्हें वहाँ पर एक डब्बा मिलता है जिसके अंदर एक फ़ोन था और कई सारे अल्फ़ाबेट्स लिखे हुए थे, एक प्लास्टिक में जिसके अंदर सिम कार्ड्स थे। फिर वहाँ पर आरती नाम की एक लड़की पहुँचती है जो अर्जुन की सौतेली बहन है। अविनाश अपने टीम से कहता है कि वो शुरू से ही इस केस को समझ ही नहीं पाए, वो दूसरे ही डायरेक्शन में जा रहे थे। वो मारिया को बुलाते हैं जो अर्जुन की सेक्रेटरी है और वो बताती है कि अर्जुन तो यहाँ से कभी निकलता भी नहीं, वो ऑफ़िस से भी बाहर नहीं जाता। अविनाश सोच रहा होता है कि उनके पास समय नहीं है, इसीलिए वो लोग कम से कम अर्जुन चौहान को अरेस्ट कर लेते हैं कमिश्नर को ये बताने के लिए कि उनका ये प्राइम सस्पेक्ट है। आरती नाम की लड़की सभी से कह रही होती है, जिंदर को फ़ोन करो, और स्पेशल क्राइम यूनिट अर्जुन को अरेस्ट करके ले जाती है। आरती राजीव से कहती है, जिंदल को कॉल करो, और जब राजीव फ़ोन लगाता है तो वो अर्जुन के फ़ोटो को देखकर पक पक करता है। अविनाश ये देख लेता है। उसके बाद वो लोग राजीव और आरती को पूछताछ के लिए बुलाते हैं और आरती में बहुत ही ज़्यादा एटीट्यूड था। कहती है, जल्दी करिए, मुझे मीटिंग पर जाना है। वो कहने लगती है कि वो यहाँ पर नहीं थी, वो बैंगलोर गई हुई थी अपने एसयूवी से। अविनाश उसे पूछता है तो फिर तुम्हारी गाड़ी किसी भी टोल प्लाजा के पास दिखी क्यों नहीं? संजना बताती है, तुम्हारी गाड़ी को दिल्ली जाते हुए देखा गया। उसके बाद तुमने एक दूसरी गाड़ी हायर की जिसकी मदद से तुम जयपुर गई और फिर वहाँ से तुम 28 घंटे ड्राइविंग करके तुम मुंबई वापस पहुँची। बिल्कुल उसी वक्त जब हम तुम्हारे सौतेले भाई अर्जुन को अरेस्ट कर रहे थे। अविनाश कहने लगता है कि आरती इतनी काबिल है, उसका आईक्यू इतना हाई है, वो अपने कंपनी को आराम से संभाल सकती है, लेकिन फिर भी इस कंपनी का मालिक उसका सौतेला भाई है। आरती बस यहाँ एक एम्प्लॉई है। आरती भड़क जाती है और कहती है कि ये सब सवाल मुझसे क्यों पूछ रहे हो, जाकर मेरे मरे हुए पिता से पूछो। आरती के पापा एक कर्नल थे। उन्होंने आरती को इस कंपनी का कारभार नहीं सौंपा क्योंकि उन्हें पता चल गया था कि आरती एक लेस्बियन है। वो बताने लगती है जब वो आठ साल की थी तब उसकी माँ उसके पापा को छोड़कर चली गई। उसके पापा ने आरती को बोर्डिंग स्कूल में डाल दिया और उस बोर्डिंग स्कूल में स्टूडेंट के साथ बहुत गलत काम होता था और आरती को भी बहुत कुछ सहना पड़ा। खैर फिर वो ग्रेजुएशन करने के लिए विदेश चली गई और वहाँ से जब वो लौटी तो यहाँ सभी को पता चल गया कि आरती लेस्बियन है। उसके पापा खुश नहीं थे। फिर उसके पापा को पता चला कि उसकी एक मिस्ट्रेस से उसका एक बच्चा हुआ है। वो काफी खुश हो गया था ये जानकर कि उसका एक बेटा भी है। फिर आरती के पापा ने उस औरत से शादी कर ली और सब कुछ अर्जुन के नाम कर दिया।
राजीव ने भी पैसों के लिए आरती से शादी की, लेकिन उसे मिला कुछ नहीं और कहती है, बस इससे ज़्यादा मेरा इस केस में कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं है। लेकिन अविनाश कहने लगता है कि आजमा के साथ एंजॉय करने वाली तुम ही थी। उसने तुम्हारे लैपटॉप में उस लड़की की डेड बॉडी की तस्वीर देखी। आजमा अमीषा के नंबर से आरती को मैसेज करती है तो डर के मारे आरती उसे रिप्लाई कर देती है। बाद में जब उसे पता चलता है ये तो अमीषा का नंबर था, इसीलिए वो उस दिन बार में जाकर आजमा से उसका फ़ोन ढूंढ रही थी, लेकिन जब उसे फ़ोन नहीं मिलता तो वो उसके घर भी गई थी। आरती कॉन्फिडेंट होकर कहती है कि आप लोगों के पास कोई प्रूफ नहीं है, क्योंकि वो सिम कार्ड मेरे नाम से रजिस्टर्ड नहीं है, ना ही आप लोग के पास प्रूफ है कि वो फ़ोन मेरे घर से ही आया था। अविनाश ये खुलासा करता है कि जब आरती अमीषा को मारने के लिए गई थी तो स्ट्रगल के समय अमीषा आरती के बाल को नोच लेती है, जो बाद में फॉरेंसिक को मिल गया था। मैच करने पर पता चला ये आरती का ही है। सीसीटीवी फुटेज, बंदूक, ये सब कुछ घूम फिर कर आरती के तरफ़ ही पॉइंट करते हैं। अविनाश उसे पूछता है, तुमने आजमा को मारने के लिए बार में बाकी बेगुनाह लोगों को क्यों मारा? वो कहती है, क्योंकि मैं रिस्क नहीं ले सकती थी। वो लोग मुझे रोक सकते थे, इसलिए मैंने सबको मार डाला। और जहाँ तक पंद्रह सोलह साल की लड़कियों का ट्रैफिकिंग का सवाल है तो उस पर आरती कहने लगती है कि मैंने तो उन्हें फ्री कर दिया है, वो अब अच्छी लाइफ जी रही हैं, उन्हें कितना पैसा मिल रहा है अच्छा खाती पीती हैं, क्या कमी है उनके पास। अविनाश का गुस्सा बाहर निकलने लगता है और कहता है कि आरती रेप को जस्टिफाई कर रही है। आरती कहती है, मुझे ये सब गलत नहीं लगता, क्योंकि मैंने बचपन से ही यही सब कुछ देखा है, मेरे साथ यही हुआ है। मैं कभी किसी को ये बात बता नहीं सकती थी, मैं अपने इमोशंस को बाहर आने दे नहीं सकती थी, मुझे यही सब सही लगता था। इसके बाद वो टेरेस में जाकर किनारे पर खड़ी हो जाती है अपनी जान देने के लिए और कहती है, मैं जेल नहीं जाऊँगी। और वो अपने नकली बाल निकाल लेती है। अपने बिज़नेस का ऐड करना को इस लड़की से सीखे। फिर एडवर्टाइजमेंट करने के बाद वो कूद कर अपनी जान दे देती है। अब सब कुछ खत्म होने के बाद सारे ऑफिसर्स एक साथ बैठकर बात कर रहे होते हैं और उन सभी को आरती के लिए काफी बुरा लग रहा था, क्योंकि इन सब में कहीं ना कहीं आरती भी एक विक्टिम थी। अब वो लोग अपने अपने घर जाने वाले थे, तभी अविनाश को कमिश्नर का कॉल आता है जो बताते हैं कि डायमंड बिजनेसमैन रसिक पटेल की बेटी किडनैप हो गई है और इसी के साथ वो एक और केस सॉल्व करने के लिए निकल पड़ते हैं और इसी के साथ साइलेंस टू मूवी एंड होती है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care.